सबी को नमस्कार आज बाबा साहब अमबेटकर जी की इस पुन्यतिति केश्व बॉसर पर भारती जन्ता पार्टी स्टेट आफिस में ये सी मोर्चा के तत्वधान में यहां कारिकरम रखा गया इस कारिकरम में इसी मोर्चा के अद्देक्ष बाशा जी, सामबा मुर्टी जी, मनहोर रेड़ी जी और भार्टी जन्ता पार्टी के इसी मोर्चा के सभी कारे करता गया उपसित रहे हैं आज पूरे भारत में बाबा साहिब अम्बेटकर जी की इस पुन्यतिति के अउसर पर सब लोग उनको सद्धांजली अर्पित कर रहे हैं और अपने आपको गौरवांगी समझ रहे हैं कि आज हम गर्फ से जी रहे हैं तो हम बाबा साहिब अम्बेटकर जी की ही वज़े से और बी सी सबी वरगों के साथ न्याय अगर हो रहा है तो वो बाबा साहिब अम्बेटकर जी की ही वजे से है तो सभी लोग आज उनको नमन कर रहे है और उनको आज याद कर रहे है मैं बाबा साहिब अम्बेटकर जी को पड़ाम करता हूँ धन्यवाट करता हूँ और मेरी शद्धानजली उनको अर्पित करता हूँ केसियार और उसका परिवार जिस प्रकार से केसियार ने तिलंगाना की जंता को धोका दिया था सबसे पहले हमारे यसी समाज को ये केसियार ने धोका दिया था 2014 में आप सबको याद होगा कि अगर मेरी सरकार सत्ता में आती अगर मैं ज़्यादा विधायक जीतता हूँ समाज को देने का उनका वादा था और दलिद बंदू लगा कर सिर्फ सव परिवारों को देकर बाकी के ग्यारा सो परिवार वालों को धोका देने वाला ये केसियार कभी भी केसियार ने बाबा साहिब अमिटकर जी की पुनितिती पर शद्दा अंजली अर्पित नहीं की कभी कोई कारिकरम नहीं किया विधान सबा में खड़े होकर यही केसियार ने कहा था कि हम बाबा साहब अमिटकरजी की भव्य प्रतिमा टैंग मौन पर बिठाएंगे जबान देकर पलटने वाला केसियार लेकिन भारती जनता पाटी ने हर बार जो किये इस वादे को याद दिला दिला कर केसियार को मजबूर किया बाबा साहब अमिटकरजी की प्रतिमा टैंग मौन पर बनाने के लिए आज वहाँ पर प्रतिमा बनी है तो वो केसियार की वाज़े से नहीं जिस प्रकार से तिलंगाना की जनता को दोका दिया आज फार्म हाउस में चुप कर बैटा है और केसियार ने हार के बाद में कोई प्रिस्पिट नहीं लगई और ना ही केसियार को मिले से वोटों के लिए वोटर्स को धन्यवात कहा तिलंगाना की जनता देख रही है और भहिशकार किया है KCR का उसके परिवार का उसकी पार्टी का आज रेवंतरडी जी शायद आज कल में मुख्य मंत्री डिकलेर होंगे साथ तरी को शपत है सामें में सुना है रेवंतरडी से निवेदन है कि आपका एक हामी था आपका एक वादा था कि KCR की स्कीमों को हम और इंप्लिमेंट करेंगे और उसको स्ट्राइंग करेंगे तो रेवंतरडी जी हमने हमारी पार्टी ने हमारी भारती जनता पार्टी के कारकरताओं ने केसियार को नहीं छोड़ा हम तुमें भी नहीं छोड़ेंगे दली समाज को अगर कोई भी धोका देगा तो हम उसको नहीं छोड़ेंगे ये बात हमारे रेवंतर डिजी ध्यान रखना आज बाबा साहब अम्मेटकर जी को सारी दुनिया तो जानती है लेकिन और जानने और पैचानने में अगर किसी ने कारिक किया है तो वो प्रधान मंतरी मोदी जी ने पंच तीर्थ का निर्माण किया पांच जगाउं पर उनको इतिहास को वहाँ पर इम्प्लिमेंट किया दिली में भी एक नैशनल अकाडमी का निर्माण किया तो आज भारती जनता पार्टी ने अम्विटकरजी के जो इतिहास को जितना प्रचार करना था उन्होंने किया है और एक तरफ कॉंग्रेस जिन्होंने कभी भी बाबा साथ अम्विटकरजी को मान सम्मान नहीं दिया ये जनता जानती है समझती है बहुत दिन कॉंग्रेस का राज तलंगाना में नहीं रहेगा बहुत से बहुत छे महने बहुत से बहुत एक साल उसके बाद में जिस प्रकार से करनाटक में कॉंग्रेस का असली चेहरा करनाटक की जनता ने जाना है उसी प्रकार से तिलंगाना की भी जनता जान लेगी कि ये जो इनका मिनिफेस्टो था जो छे इनके वादे थे ये जूटे हैं और इनके वादों में हम लोग ट्रैप हो गए तो आने वाले समय में तिलंगाना राज्ज में भारती जनता पार्टी की सरकार बनेगी double engine की सरकार बनेगी और आज बाबा साहिब अम्बेटकर जी की इस पुन्नितिति पर जितने भी हमारे भाई बंदू भारती जनता पार्टी की अधिकार गंट पादा रहे हैं उनको रिजे से धन्यवाद पुकर करता हूँ जैब भीम जढसे की जढसे भीम जढसे की जढसे की समर कवजब